अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का जो हमारा टॉपिक है वो आइसोमेरिज्म का है। इसको स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो आइसोमेरिज्म का कॉन्सेप्ट है ये ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके बगैर जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के कॉन्सेप्ट्स वगैरह हैं, जो स्ट्रक्चर्स हैं, वो समझ नहीं आते, तो इसलिए इसको समझना बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। अब इसकी डेफिनेशन क्या है वो हम देख लेते हैं। टू और more than two compounds having, ठीक है, टू और more than two compounds having same molecular formula but different structural formula and properties, they are said to be isomers and the phenomena is called isomerisms. अब इस डेफिनेशन में आपके पास तीन चीज़ें जो हैं वो कंडीशंस कह लें या तीन चीज़ें लिखना ज़रूरी हैं। पहली है टू और मोर देन टू कंपाउंड्स, यानी आइसोमर्स जो हैं वो दो या दो से ज़्यादा कंपाउंड होते हैं। एक कंपाउंड जो है वो आइसोमर कहला नहीं सकता। दो हो, तीन हो या इससे ज़्यादा हो तो वो आइसोमर्स होंगे, दो से कम नहीं हो सकते। फिर उन जो कंपाउंड्स हैं उनका जो मॉलिकुलर फार्मूला है वो सेम होना चाहिए, ठीक है, लेकिन उनका स्ट्रक्चर फार्मूला डिफरेंट होना चाहिए। अब मॉलिकुलर फार्मूला, स्ट्रक्चर फार्मूला आपको पता है, अगर हम बात करें ब्यूटेन की तो ये जो है सी फोर एच टेन, ये इसका मॉलिकुलर फार्मूला है ये वाला, और ये जो है ये इसका स्ट्रक्चर फार्मूला है, ठीक है। तो हमारे पास मॉलि यही कंडेंस स्ट्रक्चर फार्मूला है, तो हमारे पास मॉलिकुलर फार्मूला जो है वो सेम हो उन कंपाउंड्स का, ये जो हमने देखे हैं टू और मोर देन टू कंपाउंड्स, इनका मॉलिकुलर फार्मूला सेम हो लेकिन स्ट्रक्चरल फार्मूला डिफरेंट हो, तो ऐसे कंपाउंड्स को, ऐसे कंपाउंड्स को हम आइसोमर्स कहेंगे और इस फिनोमिना को हम आइसोमेरिज्म कहेंगे। अब आपके पास आगे हम चलते हैं। उससे पहले आपको पता होना चाहिए कि जब स्ट्रक्चर फार्मूला डिफरेंट होगा तो ऑटोमेटिकली उनकी प्रॉपर्टीज़ भी डिफरेंट हो जाएंगी, क्योंकि जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो स्ट्रक्चर पे डिपेंड करती है, ना कि उस मॉलिक्यूलर फार्मूला पे। अब अ, हमारे पास ये जो आइसोमेरिज्म का कॉन्सेप्ट है ये हमें बताता है कि विद इन अ मॉलिक्यूल जो एटम्स हैं वो किस तरह अरेंज है, आइदर वो स्ट्रेट चेन में अरेंज है या आइदर वो ब्रांचिंग में अरेंज है, तो हमें सारी अरेंजमेंट वगैरह बताता है, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास सिंपलेस्ट हाइड्रो, अब ये आइसोमेरिज्म के हवाले से कुछ करेक्टरिस्टिक्स और पॉइंट्स हैं उनको हम देख लेते हैं। सिंपलेस्ट हाइड्रोकार्बन जो है, जो आइसोमेरिज्म एग्जिस्ट करता है वो ब्यूटेन है, ठीक है। ब्यूटेन से नीचे जो तीन अल्केन्स हैं या तीन, वन, टू और थ्री, एक, दो और तीन कार्बन वाले जो कंपाउंड्स हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, वो आइसोमेरिज्म का फिनोमिना एग्जिस्ट नहीं करते, जिनमें मीथेन आ जाता है, ईथेन आ जाता है और प्रोपेन आ जाता है। इसी तरह अल्कीन और अल्काइन में इथीन और इथाइन और प्रोपीन और प्रोपाइन आ जाएगा। ये तीन फर्स्ट पहले दो और तीन कार्बन वाले कंपाउंड्स आइसोमेरिज्म का फिनोमिना एग्जिस्ट नहीं करते हैं। क्यों? इस, इसकी वजह यह है कि ये जो तीन कंपाउंड्स हैं ये एक ही स्ट्रक्चर में एग्जिस्ट कर सकते हैं, इनका कोई सेकंड स्ट्रक्चर फार्मूला बनता ही नहीं है। अगर मीथेन की बात करें तो मीथेन का स्ट्रक्चर फार्मूला सी एच फोर, ठीक है, इसके अलावा ये किसी और स्ट्रक्चर में एग्जिस्ट कर ही नहीं सकता। इथेन की अगर बात करें तो आपके पास C H C H C H, इसके अलावा इसका कोई और स्ट्रक्चर पॉसिबल हो ही नहीं सकता, हम इसको किसी तरह अरेंज कर ही नहीं सकते, ना किसी ब्रांचिंग में। तो इसलिए जो पहले तीन हैं, इसी तरह प्रोपेन भी हो जाएगा, मीथेन, इथेन और प्रोपेन, ये एक ही जो है ये स्ट्रक्चर में एग्जिस्ट करते हैं, इसलिए इनके आइसोमर्स नहीं होते हैं, ये फिनोमिना ऑफ आइसोमेरिज्म शो नहीं करते हैं। पहला कंपाउंड जो हमारे पास आइसोमेरिज्म का फिनोमिना शो करता है हमारे, हमारे पास ब्यूटेन है, और इसी की एग्जाम्पल हम देखते हैं। ये ब्यूटेन का मॉलिकुलर फार्मूला है, ये दो स्ट्रक्चर फार्मूला शो करता है, ठीक है।
पहला स्ट्रक्चर फार्मूला ये ये सिंपलेस्ट फॉर्म है स्ट्रेट चेन में, इसको हमने एन ब्यूटेन कह दिया, नॉर्मल ब्यूटेन। और ये जो फार्मूला है ये आपके पास ब्रांचिंग में आ गया है, इससे डिफरेंट है और इसलिए हमने इसे कह दिया आइसोब्यूटेन। आइसो ब्रांचिंग को शो कर रहा है, आइसोमर भी इसे कह सकते हैं। तो ये आप ब्यूटेन, हमारे पास कंडीशन पूरी हो गई आइसोमेरिज्म की कि ऐसे दो या दो से ज़्यादा कंपाउंड्स, ठीक है, दो कंपाउंड्स हो गए जिनका स्ट्रक्चर मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम है लेकिन स्ट्रक्चर फार्मूला डिफरेंट है, इसलिए इन कंपाउंड्स को हमने क्या कहा आइसोमर्स, और इनका फिनो ये जो फिनोमिना है इसको हम आइसोमेरिज्म कहेंगे। सिमिलर एग्जाम्पल जो है वो पेंटेन के लिए भी होती है, इसको हम आगे जाके देखते हैं। अब आपके पास अगर हम आगे चलें तो आगे वो पॉइंट डिस्कस करता है कि isomerism is only possible but compound if the is only possible but common if the compound contains more than three carbon atom. ये पॉइंट डिस्कस कर चुके हैं। फिर ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो उसने डिस्कस किया है, as the number of carbon atoms in the hydrocarbon increases number of possible isomers increases rapidly. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि जैसे जैसे कार्बन एटम्स की हम नंबर बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे नंबर ऑफ आइसोमर बढ़ते जाएंगे। ब्यूटेन में चार कार्बन है, इसके दो आइसोमर हैं। पेंटेन में तीन जो है वो पांच कार्बन होते हैं, उसके तीन आइसोमर्स होते हैं। हेक्सेन में छः कार्बन होते हैं, उसके आइसोमर मजीद ज़्यादा हो जाते हैं। इस तरह जैसे जैसे नंबर ऑफ कार्बन एटम्स हम बढ़ाते जाते हैं हमारे पास आइसोमर्स के नंबर भी बढ़ते जाते हैं। यहाँ तक कि उसने लिखा है कि when the number of carbon atoms increases to thirty, जब कार्बन एटम थर्टी तक पहुँच जाते हैं नंबर ऑफ आइसोमर्स जो है वो फोर बिलियन हो जाते हैं, इतने ज़्यादा हो जाते हैं। अब हमारे पास हम चलते हैं टाइप ऑफ आइसोमेरिज्म की तरफ। हमारे पास आइसोमर्स की दो जो हैं वो बेसिक टाइप्स हैं। नंबर वन स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म है और नंबर टू ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म है। नंबर वन हम देखते हैं सबसे पहले स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म। स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म में क्या चीज़ है? स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म के हवाले से ये डेफिनेशन है, डिफरेंस इन द अरेंजमेंट. ऐसे आइसोमर्स जिनका मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम हो लेकिन स्ट्रक्चरल फार्मूला डिफरेंट हो, किस वजह से? Due to difference in the arrangement of atoms within the molecule. Molecule के अंदर जो एटम्स की अरेंजमेंट है वो डिफरेंट हो, तो इस वजह से जो है जो आइसोमर्स होंगे उनको हम क्या कहेंगे? स्ट्रक्चरल आइसोमर्स। और फिनोमिना को हम क्या कहेंगे? स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म। अब स्ट्रक्चरल आइसो, अच्छा एक पॉइंट इन्होंने यहाँ लिखा है, structural isomerism is not confined to carbo hydrocarbons. इसका इस कहने का मतलब है कि हाइड्रोकार्बन के अलावा भी कंपाउंड्स हैं जो स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म शो करते हैं, सिर्फ हाइड्रोकार्बन नहीं करते हैं, ठीक है। अब आप देखते हैं चेन स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म की पांच बेसिक टाइप्स हैं। पांच टाइप्स कौन कौन सी है? पहले हम डिस्कस करते हैं चेन आइसोमेरिज्म। अच्छा, हमारे पास ये जो टाइप्स हैं ना, इनके नाम ही हमें इंडिकेट करेंगे कि ये कैसी आइसोमेरिज्म है। चेन आइसोमेरिज्म क्या होता है? Type of isomerism that arises due to difference in the nature of carbon chain. आप इस तरह कह लें या ये कह लें कि आपने जब भी डेफिनेशन लिखनी है ना किसी भी टाइप ऑफ आइसोमेरिज्म की, आपने उसकी डेफिनेशन डिराइव करनी है मेन टाइप ऑफ आइसोमेरिज्म की डेफिनेशन से, सॉरी मेन आइसोमेरिज्म की डेफिनेशन से। मिसाल के तौर पे हम चेन आइसोमेरिज्म की डेफिनेशन लिखते हैं तो हम हर जो Isomerism की डेफिनेशन लिखेंगे टाइप की, तो हम शुरू में लिखेंगे two or more than two compounds having the same molecular formula but different structure formula. आगे हम लिखेंगे वो रीज़न जो स्ट्रक्चर फार्मूला डिफरेंट होने की है। फॉर एग्जांपल चेन Isomerism के क्या हम डेफिनेशन लिखेंगे, two or more than two compounds having same molecular formula but different structure formula due to difference in the nature of the carbon chain, या ये लिख सकते हैं due to difference in the arrangement of the carbon atoms within the chain. ठीक है, ये तो डेफिनेशन होगी। अब मैं आपको समझाता हूँ। अब हमारे पास एक चेन है, चेन के अंदर कार्बन एटम्स प्रेजेंट है। अब वो कार्बन एटम उस चेन में किस तरह अरेंज होते हैं, वो अरेंजमेंट डिफरेंट होती है। वो जब कंपाउंड्स में अरेंजमेंट डिफरेंट होगी तो उन कंपाउंड्स को हम आइसोमर्स कहेंगे। उसने एग्जांपल लिया पेंटेन की, इसमें ब्यूटेन की भी एग्जांपल आ जाएगी जो हम पीछे पढ़ रहे हैं। ये देखें स्ट्रेट चेन में है, कार्बन एटम स्ट्रेट चेन में अरेंज है, जबकि इसमें क्या है, कार्बन एटम ब्रांच में चला गया, तो आपके पास अरेंजमेंट डिफरेंट हो गई है, जिसकी वजह से क्या हुआ है कि ये इन आइसोमर्स को हम चेन आइसोमर्स कहेंगे। ठीक है, उसके बाद हम दूसरी एग्जाम्पल पेंटेन की लेते हैं। पेंटेन क्या है, फाइव कार्बन एल्केन है जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला ये है। इसके तीन स्ट्रक्चर फार्मूला होते हैं, वन, टू और थर्ड ये वाला। ठीक है, तो आपके पास इस जब हम मैंने कहा था कि जैसे जैसे नंबर ऑफ कार्बन एटम्स बढ़ते जाएंगे नंबर ऑफ आइसोमर्स भी बढ़ते जाएंगे। ठीक है जी, अब पहला इसका जो आइसोमर है वो है एन पेंटेन। ठीक है, स्ट्रेट चेन में कार्बन एटम्स अरेंज है इसलिए हमने इसे एन पेंटेन कह दिया। दूसरा इसका जो आइसोमर है वो आइसोपेंटेन है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह आइसोब्यूटेन था, ब्रांचिंग हो गई है तो इसे हमने आइसोपेंटेन कह दिया। और थर्ड जो आइसोमर जो कि ब्यूटेन में नहीं था पेंटेन में प्रेजेंट है वो है न्यू पेंटेन। ठीक है, न्यू पेंटेन में मजीद ब्रांचिंग हो गई है, इसका स्ट्रक्चर स्पेसिफिक है। ठीक है, इसलिए हम इसके क्या ये तीन आइसोमर्स हैं जिनका स्ट्रक्चर फार्मूला आपस में तीनों का डिफरेंट है लेकिन मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है। और ये डिफरेंट क्यों है, कार्बन एटम्स की arrangement within the chain, इसलिए हमने इनको चेन आइसोमेरिज्म्स कहा है। ठीक है जी, अब हम दूसरी टाइप ऑफ Isomerism की तरफ चलते हैं और वो है जी पोजीशन Isomerism. पोजीशन Isomerism हमारे पास नेम इंडिकेट कर रहा है ऐसी isomerism that arises due to difference in the position of the same functional group. यहाँ ये सेम फंक्शनल ग्रुप का पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो फंक्शनल ग्रुप है वो सेम होगा, फंक्शनल ग्रुप डिफरेंट नहीं होगा। हमारे पास कार्बन एटम की चेन है, एक कंपाउंड है जिसमें एक फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है, वो फंक्शनल ग्रुप क्या होगा, सेम होगा लेकिन उसकी पोजीशन डिफरेंट होगी। तो ऐसे आइसोमर्स, ऐसे कंपाउंड्स जिनमें जो फंक्शनल ग्रुप है वो डिफरेंट, उसकी पोजीशन डिफरेंट होने की वजह से जो कंपाउंड्स हमारे पास प्रोड्यूस होते हैं उनको हम पोजीशन आइसोमर्स कहते हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं कि इसमें जो दो एग्जांपल इन्होंने डिस्कस की हुई हैं वो देख लेते हैं। हमारे पास पहली एग्जांपल उन्होंने ली है क्लोरोप्रोपेन की। क्लोरोप्रोपेन जो है इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला जो है, ये इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है C three H seven C L. ये मॉलिक्यूलर फार्मूला है लेकिन इसके दो स्ट्रक्चरल फार्मूला हैं। अब ये स्ट्रक्चरल फार्मूला दो हैं, ठीक है, यानी कि स्ट्रक्चरल फार्मूला डिफरेंट है लेकिन मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है। स्ट्रक्चरल फार्मूला डिफरेंट क्यों है? Due to difference in the position of the same functional group. Same functional group last में लिखना है।
अब ये देखें, ये दोनों आपके पास आइसोमर्स हैं एक दूसरे के, दोनों का मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है। अगर स्ट्रक्चर फार्मूला देखें तो ये आपके पास जो है फंक्शनल ग्रुप है जिसको हम हेलोजन कहते हैं, और कौन सा एक क्लोरीन है। इसी तरह इधर भी फंक्शनल ग्रुप हेलोजन है, तो दोनों में फंक्शनल ग्रुप सेम है, लेकिन जो फंक्शनल ग्रुप है इसकी पोजीशन डिफरेंट है। इधर जो फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है जो अटैच है कार्बन नंबर वन से है, जबकि इसमें जो फंक्शनल ग्रुप अटैच है कार्बन नंबर टू से है। तो फंक्शनल ग्रुप की जो पोजीशन है ये डिफरेंट है, इसलिए हमने इसे क्या नाम, इसे हमने पोजीशन आइसोमर कहा। अब ये जो नाम लिखे हुए हैं इनके बारे में अभी आप ना जो है फिक्र करें, जैसे जैसे आप नोमेनक्लेचर पढ़ेंगे आगे जाके तो आपको पता चल जाएगा कि इसको नाम कैसे देते हैं। अभी आप सिर्फ ये देखें कि कैसे आपस में डिफरेंट है। दूसरी मैंने एग्जांपल लिया ब्यूटीन। ब्यूटीन का ये मॉलिक्यूलर फार्मूला है C four H eight. Butene में आपके पास कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट होता है? डबल बॉन्ड। अब ये वन ब्यूटीन है, टू ब्यूटीन है। इधर जो डबल बॉन्ड प्रेजेंट है ये कार्बन नंबर वन और टू के दरमियान है, जबकि इधर जो डबल बॉन्ड प्रेजेंट है कार्बन टू और कार्बन थ्री के दरमियान है। तो डबल बॉन्ड की पोजीशन डिफरेंट है लेकिन मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है। तो those compounds having same molecular formula but different structural formula due to difference due to difference in the position of the same functional group, this is called position isomerism. अब नेक्स्ट है हमारे पास फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म। अब हमें नाम से इंडिकेट हो रहा है कि इस आइसोमर में फंक्शनल ग्रुप डिफरेंट होगा। Those compound having same molecular formula but different functional group, ठीक है, इनका स्ट्रक्चर फार्मूला डिफरेंट क्यों होगा? Due to different functional group they are said to be exhibit functional group isomerism. अब हमारे पास एग्जांपल इन्होंने डिस्कस की हुई है, हमारे पास है डाई मिथाइल ईथर। ये देखें ये कौन सा फंक्शनल ग्रुप है? ईथर है, जबकि इधर है आपके पास इथाइल अल्कोहल। ये कौन सा फंक्शनल ग्रुप है? ये अल्कोहल है। तो इसके पास ईथर है, इसके पास अल्कोहल है, जबकि दोनों का मॉलिक्यूलर फार्मूला अगर हम लिखें तो बनता है C two H seven O, ठीक है। दोनों का molecular form sorry C two H six O, दोनों का मॉलिक्यूलर फार्मूला हमारे पास क्या है? सेम है, लेकिन स्ट्रक्चर फार्मूला डिफरेंट है। और वो क्यों डिफरेंट है? Due to difference in the functional group. इधर हमारे पास ईथर है, इधर हमारे पास अल्कोहल है। तो ऐसे कंपाउंड्स इनके पास मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम है लेकिन स्ट्रक्चर फार्मूला डिफरेंट है due to difference in the functional group, ऐसे कंपाउंड्स को हम फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म कहेंगे। अब आपके पास जो नेक्स्ट और फोर्थ जो टाइप है that is metamerism. Metamerism क्या है? Type of isomerism that arises due to unequal distribution of carbon atoms on either side of functional group. अब इसमें भी आपके पास सेम फंक्शनल ग्रुप जो है वो प्रेजेंट होगा। आपने याद रखना है कि सिर्फ ये जो हमने सेकंड टाइप पढ़ी थी, पोजीशन सॉरी थर्ड टाइप जो पढ़ी थी फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म, इसमें सिर्फ फंक्शनल ग्रुप डिफरेंट होगा, बाकी सब टाइप्स में फंक्शनल ग्रुप सेम रहेगा। तो मेटामेरिज्म में भी सेम फंक्शनल ग्रुप है, उस फंक्शनल ग्रुप के अराउंड जो आपके पास कार्बन एटम की चेन है उसकी लेंथ जो है वो डिफरेंट है। अब एग्जाम्पल से आपको समझ आएगा। ये हमारे पास कंपाउंड है डाई मिथाइल ईथर और दूसरा हमारे पास कंपाउंड है प्रो, मिथाइल प्रोपाइल ईथर। दोनों का हमारे पास जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है वो सेम है। अगर मैं लिखूँ तो C four three four five six seven eight nine ten H ten O. इसी तरह इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला भी C four H ten O है, लेकिन दोनों का स्ट्रक्चरल फार्मूला डिफरेंट है। और वो क्यों डिफरेंट है, अब ये देखो, ये हमारे पास फंक्शनल ग्रुप भी दोनों में सेम है, इधर भी इथर है, इधर भी इथर है, तो फंक्शनल ग्रुप सेम रहेगा। लेकिन इस फंक्शनल ग्रुप के दोनों साइडों पे जो कार्बन एटम की चेन प्रेजेंट है उसकी लेंथ डिफरेंट है। अब ये फंक्शनल ग्रुप ईथर है, इसके साइड पे कार्बन एटम की चेन जो है वो टू है, इधर भी टू है। ये एक आइसोमर है, इसका जो आइसोमर होगा इसको अगर हम देखें तो ये ईथर हमारे पास फंक्शनल ग्रुप है, इधर जो कार्बन एटम की चेन जो प्रेजेंट है वो आपके पास तीन कार्बन एटम वाली है, इधर जो चेन है वो एक कार्बन एटम वाली है। तो फंक्शनल ग्रुप के अराउंड जो चेन प्रेजेंट है कार्बन एटम वाली उसकी लेंथ डिफरेंट है। अच्छा, अब दूसरी एग्जांपल हमारे पास इन्होंने कीटोन की ली हुई है। कीटोन में देखें, कीटोन हमारे पास ये है डाई इथाइल कीटोन, ये हमारे पास फंक्शनल ग्रुप है जिसे हम कीटोन कहते हैं। इसके साइड पे जो कार्बन एटम की चेन है वो सेम है, लेकिन अगर इसी के आइसोमर की बात करें तो इस पे बाद ये जो कीटोन का है इसके अराउंड ये जो फंक्शनल ग्रुप है इसके अराउंड जो कार्बन एटम की चेन की लेंथ है वो डिफरेंट है। ठीक है, तो हमारे पास ऐसे आइसोमर जो कि जनरेट होते हैं, अराइज होती है due to difference in the arrangement of the carbon, sorry length of the carbon atom chain on the side of the functional group, such isomerism is called metamerism. अब यहाँ आपने एक बहुत इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है कि मेटामेरिज्म सिर्फ दो कंपाउंड्स जो है वो एग्जिबिट करती है। नंबर वन हमारे पास जो है वो ईथर, सिर्फ ईथर मेटामेरिज्म शो करेगी जिसके हम एग्जांपल डिस्कस कर, कर चुके हैं, और दूसरी कीटोन, कीटोन मेटामेरिज्म एग्जिस्ट करेगी, जो एग्जिबिट करेगी जिसकी एग्जांपल हम शो कर चुके हैं। नेक्स्ट है हमारे, इसके अलावा इन दो के अलावा कोई फंक्शनल ग्रुप मेटामेरिज्म शो नहीं करेगा। नेक्स्ट एंड लास्ट जो टाइप है स्ट्रक्चरल Isomerism की वो है टॉटोमेरिज्म। टॉटोमेरिज्म को हम प्रोटोन Isomerism भी कहते हैं, प्रोटोन Isomerism। इसकी क्या डेफिनेशन है? The type of isomerism that arise due to shifting of proton from one atom to another in the same molecule. एक ही मॉलिक्यूल के अंदर जो प्रोटॉन प्रेजेंट है वो एक एटम से दूसरे एटम के, के पास शिफ्ट हो जाए तो ऐसी जो शिफ्टिंग की वजह से जो Isomerism प्रोड्यूस होती है उसको हम टॉटोमेरिज्म या प्रोटीन Isomerism कहते हैं। एग्जाम्पल ये देखें, ये हमारे पास है अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर। अमाइनो एसिड के पास होता है कार्बोक्सिलिक ग्रुप और अमाइनो ग्रुप। ठीक है, अब ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप के पास एक प्रोटॉन प्रेजेंट है, जब ये प्रोटॉन यहाँ से माइग्रेट हो जाए, शिफ्ट हो जाए अमाइनो ग्रुप के पास, तो आपके पास जो मॉलिक्यूल प्रोड्यूस होगा उसमें ये कार्बोक्सिल ग्रुप रह जाएगा क्योंकि प्रोटॉन चला गया, नेगेटिव साइन आ जाएगा। इसके पास एक प्रोटॉन एक अजाफा हो जाएगा, इसलिए इधर पॉजिटिव का साइन आ जाएगा। ठीक है, और ये पॉजिटिव का साइन एन के ऊपर होता है। ठीक है, तो अब ये देखें शिफ्टिंग हुई है प्रोटॉन की from one atom to another atom. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हमने Isomerism के फर्स्ट पार्ट में हमने डिस्कस किया था स्ट्रक्चरल Isomerism को। अभी सेकंड पार्ट में हम जो है Isomerism की जो सेकंड मेन टाइप है उसको डिस्कस करेंगे, सिस ट्रांस Isomerism या ज्योमेट्रिकल Isomerism।
सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। The compounds which possesses the same structure formula but differ with respect to the position of the identical groups in the space. अच्छा, इसमें क्या होता है, इसमें अब आपके पास जो फंक्शनल ग्रुप है वो तो सेम रहेंगे और लेकिन उनकी पोजीशन स्पेस में डिफरेंट होगी। बच्चों, आपने एक बात बहुत अच्छी तरीके से याद रखनी है कि ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म को आपने जो पीछे हम आइसोमेरिज्म पढ़ के आए थे पोजीशन आइसोमेरिज्म, इससे नहीं मिलाना है। पोजीशन आइसोमेरिज्म में फंक्शनल ग्रुप की जो पोजीशन थी with in the chain differ होती थी, जैसे इधर कार्बन नंबर वन पे प्रेजेंट है, इधर कार्बन नंबर टू पे है। लेकिन जो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म है इसमें जो फंक्शनल ग्रुप की पोजीशन है ये with in the chain differ नहीं करेगी बल्कि with in the space differ करेगी, और जो फंक्शनल ग्रुप या ग्रुप है वो आइडेंटिकल होगा, वो सेम होगा। अब इसका क्या मतलब है वो हम आगे देखते हैं। ऐसे आइसोमर्स को हम सिस ट्रांस आइसोमर्स कहते हैं और फिनोमिना को हम क्या कहेंगे, सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म कहेंगे। अब हम जो है पहले आइसो ये जो ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म या सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म है इसको एग्जिबिट करने के लिए दो कंडीशन होना ज़रूरी है। यानी कोई भी कंपाउंड उसी वक्त सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म एग्जिबिट करेगा जब उसके दो कंडीशन फुलफिल हो रही होंगी। पहली कंडीशन कौन सी है? पहली कंडीशन है डबल बॉन्ड का होना। डबल बॉन्ड यानी कि ऐसे कंपाउंड जिनमें डबल बॉन्ड प्रेजेंट होगा वही सिर्फ सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म शो कर सकेंगे। इसका मतलब है कि एल्केन जिनमें सिंगल बॉन्ड होता है वो सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म शो नहीं करते हैं। सेकंड कंडीशन कौन सी है जो हमारे पास सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म के लिए ज़रूरी है, वो ये है कि geometric isom two groups attach to the same carbon atom must be different. हमारे पास डबल बॉन्ड वाले दो कार्बन एटम होते हैं, यानी डबल बॉन्ड दो कार्बन एटम्स के दरमियान प्रेजेंट होते हैं। अब वो डबल बॉन्ड जिन कार्बन एटम्स के दरमियान प्रेजेंट होगा उन कार्बन एटम्स के साथ दो, दो ग्रुप अटैच होंगे, ठीक है। कार्बन एटम के चार बॉन्ड्स बनाने की एबिलिटी होती है, दो बॉन्ड वो डबल बॉन्ड बना लेगा और उसके अलावा जो दो बॉन्ड्स के साथ जो दो ग्रुप्स अटैच होंगे वो group they should be different. हमारे पास एग्जाम्पल हम देख लेते हैं। पहले एग्जाम्पल है हमारे पास टू ब्यूटीन। टू ब्यूटीन हमारे पास दो फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, एक सिस फॉर्म होती है और एक ट्रांस फॉर्म होती है, इसलिए हम इसे सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म कहते हैं। दोनों में क्या डिफरेंट है वो हम बाद में देखते हैं। पहले हम देखते हैं कि इस आइसोमेरिज्म में वो कंडीशन फुलफिल हो रही है। हमारे पास पहली कंडीशन थी डबल बॉन्ड। हमारे पास डबल बॉन्ड देखें इधर भी प्रेजेंट है इधर भी, इसका मतलब है कि ये पहली कंडीशन फुलफिल कर रहा है। दूसरी कंडीशन थी कि वो कार्बन एटम जो डबल बॉन्ड बना रहा है इसके साथ जो दो ग्रुप्स अटैच हैं डिफरेंट होने चाहिए। तो हम देखें कार्बन एटम जो डबल बॉन्ड बना रहा है इसके साथ ये जो दो ग्रुप्स अटैच हैं ये दोनों डिफरेंट है। इसी तरह इस कार्बन एटम के साथ जो डबल बॉन्ड बना, बना रहा है दो ग्रुप जो अटैच हैं डिफरेंट है। तो हमारे पास दोनों कंडीशन फुलफिल हो रही हैं, तो ये कंपाउंड हमारे पास सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म शो कर सकता है। अब आपके पास सिस क्या होता है, ट्रांस क्या होता है। अगर ये जो आपके पास सिमिलर ग्रुप्स हैं, इस कार्बन एटम के साथ ये ग्रुप है और इस कार्बन एटम के साथ ये ग्रुप है, दोनों सिमिलर ग्रुप्स हैं। सिमिलर ग्रुप्स अगर आपके पास सेम साइड पे एक दूसरे को फेस कर रहे हो, यानी सेम साइड पे लाई कर रहे हो तो डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड की एक साइड है, ये डबल बॉन्ड की दूसरी साइड है, तो अगर ये सेम जो सिमिलर ग्रुप्स हैं ये डबल बॉन्ड की सिर्फ एक साइड पर लाई कर रहे हो तो इस आइसोमर को हम सिस आइसोमर कहेंगे। और अगर यही जो ग्रुप हैं, ये वाले जो दो ग्रुप्स हैं सिमिलर ग्रुप, अगर डबल बॉन्ड की अपोजिट साइड पर लाई कर रहे हो, ये देखें एक ग्रुप इधर चला गया, एक ग्रुप इधर चला गया, तो ऐसे आइसोमर को हम ट्रांस आइसोमर कहेंगे।
सिस में क्या हुआ, सेम साइड पे लाई कर रहे हैं और ट्रांस में वो अपोजिट साइड में लाई कर रहे हैं। दूसरी एग्जांपल से मजीद क्लियर हो जाएगा। हमारे पास example two pentene one bromo two chloropropene के नाम से आपने घबराना नहीं है, जब हम नोमेनक्लेचर पढ़ेंगे तो आपको नेमिंग खुद ब खुद आ जाएगी। अब ये देखें, ये डबल बॉन्ड है, ठीक है, हमारे पास पहली कंडीशन फुलफिल हो गई। दूसरी कंडीशन क्या है कि हमारे पास इस कार्बन एटम के साथ जो दो ग्रुप्स अटैच हैं दोनों डिफरेंट है, हमारे पास दूसरी कंडीशन भी फुलफिल हो गई। अब ये देखें, हमारे पास इस कार्बन एटम के साथ ये पहले ये वाली एग्जांपल भी देख लें, मज़ीद क्लियर हो जाएगा। ये आपके पास है वन ब्रोमो टू क्लोरोप्रोपीन, ठीक है, इधर भी दोनों कंडीशन फुलफिल हो रही हैं, आप देखें। उसके बाद हमने देखना है कि ये आपके पास ग्रुप्स हैं जो कि similar side, same side of the double bond पे लाई कर रहे हैं। अब आपके पास आप कहेंगे ये ग्रुप्स तो डिफरेंट है, हमने कहा है सिमिलर ग्रुप होने चाहिए, सेम ग्रुप नहीं होने चाहिए। मतलब ये कि अगर हमारे पास हेलोजिन फैमिली है तो इधर भी हेलोजिन होना चाहिए, इधर भी हेलोजिन, ये ना हो कि इधर हेलोजिन हो इधर एल्कोहल हो, तो सिमिलर ग्रुप्स हों, सेम ज़रूरी नहीं है। सिमिलर ग्रुप्स अगर सेम साइड पे लाई कर रहे हैं तो डबल बॉन्ड तो सिस फॉर्म है, और यही सिमिलर ग्रुप अगर हमारे पास ऑपोजिट साइड पे चले जाते हैं तो ये ट्रांस फॉर्म है। Same is the case for ये जो हमने डिस्कस किया है टू पे टू पेंटीन को, सॉरी मैंने इधर नाम जो है वो थोड़ा वो ले लिया, टू पेंटीन हमारे पास जो है इसका नाम है और वन ब्रोमो टू क्लोरोप्रोपीन जो हमने अभी डिस्कस किया इसका नाम है। अब जो टू पेंटीन है इसको अगर हम देखें तो इधर आपके पास ये दो ग्रुप्स हैं जो सिमिलर है, सेम नहीं है, ये same same side of double bond पे लाई कर रहे हैं और यही ग्रुप जब अपोजिट साइड पे चले जाएँ तो इस आइसोमर्स को हम सिस और ट्रांस कहेंगे। ऐसे आइसोमरिज्म को हम सिस ट्रांस आइसोमरिज्म कहते हैं। अब आपके पास एक लास्ट बात जो बतानी है वो ये है कि जो एल्केन है वो सिस ट्रांस आइसोमरिज्म क्यों शो नहीं करते हैं। अच्छा, मैं बता रहा था अल्केन जो है वो क्यों नहीं एग्जिस्ट करते हैं, एग्जिबिट करते हैं। इनकी इसकी वजह यह है कि अल्केन जो है वो उसके पास सिंगल बॉन्ड होता है, कार्बन और कार्बन के पास सिंगल बॉन्ड होता है, तो वो इजीली रोटेट कर सकता है क्योंकि सिंगल बॉन्ड जो है उसमें कम एनर्जी होती है, वो इजीली सिर्फ उसमें सिग्मा बॉन्ड होता है, वो इजीली रोटेट कर सकते हैं, इसलिए वो ये Isomerism शो नहीं करता है। जबकि अगर हम अल्कीन की बात करें तो उसमें दो बॉन्ड होते हैं, एक बॉन्ड सिग्मा होता है और दूसरा पाई बॉन्ड होता है, और आपको पता है पाई बॉन्ड के पास बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है, वो ईजिली रोटेट नहीं कर सकता, उसको रोटेट करवाने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी चाहिए होती है जो कि इम्पॉसिबल है। तो ऐसे कंपाउंड जिनके ब्रेक जिनको रोटेट करना मुश्किल है, तो ऐसे कंपाउंड जो है ये सिस ट्रांस Isomerism शो करते हैं, ठीक है। तो ये it was all about isomerism. यहाँ हमने Isomerism का जो टॉपिक है इसको कंप्लीट कर लिया है। Thank you, जज़ाकल्लाह।